Hello everyone, welcome back to my channel Shikha's recipe. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिल्कुल मार्केट जैसी एकदम हलवाई स्टाइल perfect kajukatli की रेसिपी, और वो भी एकदम आसान तरीके से। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें। काजू कतली बनाने के लिए हमने यहाँ ली है ढाई सौ ग्राम काजू की टुकड़ी। इसे हम दो से तीन घंटे भिगो कर रखेंगे और इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे जिससे इसका कलर सफ़ेद रहेगा। तो इन काजुओं को हमने भिगो लिया है और दूध से इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और इसमें मावा डालने की भी ज़रूरत नहीं रहती है। तो इसका पानी निकाल कर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमारा काजू का पेस्ट एकदम रेडी है। इसमें हमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है और एकदम बारीक पेस्ट तैयार करना है। अब इसे हम एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें मिक्स करेंगे हम एक कप शुगर, ये लगभग दो सौ ग्राम के आसपास है और ये एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि शुगर अपना पानी छोड़ दे। इसके बाद हम इसे पकाएंगे तो पकाने में बहुत आसानी होगी। इसे दस मिनट ऐसे ही रखेंगे। यहाँ मैंने एक भारी तले की कढ़ाई ली है, इसे हल्का सा घी से ग्रीस कर लेंगे। अब इसमें हम काजू वाला पेस्ट डालेंगे और उसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे। इस वक्त हमें गैस की फ्लेम स्लो से मीडियम के बीच में रखना है। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई है तो आप उसमें भी इसे सेक सकते हैं। कढ़ाई कोई सी भी ले, बस उसका बॉटम हैवी होना चाहिए। अब इसे हम कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे। यहाँ हमने ढाई सौ ग्राम काजू पर दो सौ ग्राम शक्कर ली है। ये एकदम परफेक्ट मेज़रमेंट है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, पर फिर कतली जमाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। इसे पकने में पंद्रह से बीस मिनट मिनिमम लगेंगे। इसे सेकते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं और इस वक्त इसमें शुगर का जो पानी था वो ड्राई होने लगा है। तो इस वक्त हम इसमें एक छोटी चम्मच घी मिलाएंगे और फिर से हम इसे कंटिन्यू चलाएंगे। इसे लगातार चलाना है वरना ये नीचे से लग सकता है। बीच बीच में हम गैस की फ्लेम को कम या ज़्यादा करते रहेंगे। तो इसे सेकते हुए मुझे बीस मिनट हो चुके हैं और ये मिश्रण करीबन पक गया है। ये अच्छे से पका है या नहीं ये चेक करने के लिए हम थोड़ा सा इसमें से मिश्रण लेंगे, लेकिन थोड़ा सा सावधानी से, क्योंकि ये बहुत गर्म होता है। थोड़ा सा ठंडा होने पर देखेंगे कि इसकी गोली बनने लग गई है, मीन्स ये रेडी है। ये हमारे हाथों में नहीं चिपक रहा है। तो इसे हम एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब इसे कंटिन्यू हम चलाते रहेंगे। चलाते हुए ही हमें इसे ठंडा करना है। यदि आपने इसे ऐसे ही छोड़ दिया तो इस पर पपड़ी जम जाएगी, जो निकालना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा।
थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ये डो की शेप में आ गया है, तो इसे हम किसी बोर्ड या चकले पर लेंगे और हाथों से इसे मलेंगे। अभी भी ये थोड़ा गर्म है, इसे हम एकदम चिकना कर लेंगे। इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। इसके बाद हम इसे बेलेंगे। हल्का गर्म रहने पर ही हम इसे बेलेंगे। ठंडा होने पर इसे बेलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो इसे हम एक पॉलीथीन के अंदर रखेंगे और बेलन की मदद से इसे चारों तरफ फैलाएंगे। इसे आप किसी लकड़ी के पट्टे पर या बोर्ड पर ही बेलें। अगर किचन प्लेटफॉर्म पर आप इसे बेलेंगे तो परेशानी होगी, ये जल्दी से ठंडा हो जाएगा। इसे हमें ठंडा नहीं करना है। तो इस तरह से हमने काजू कतली का मिश्रण पूरी तरह से बेल लिया है। इसे आधा इंच के करीबन हमें मोटा रखना है। तो अब इस पॉलीथीन को हम चाकू या सीज़र की मदद से कट कर लेंगे। क्योंकि अभी त्योहारों का सीज़न है तो हम इसके ऊपर थोड़ा सा सिल्वर वर्क लगाएंगे। आप चाहें तो इसे स्किप कर सकते हैं या इसकी जगह केसर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम चाकू में थोड़ा सा टेप लगाएंगे। इससे चक्की या बर्फ़ी या कुछ भी काटते हैं उसकी कटिंग बहुत अच्छे से होती है, एकदम स्मूथ निकलती है। अब यहाँ मैंने एक स्केल लिया है, इससे मेज़र करके हम कट लगाएंगे। तो एक से सवा इंच के बीच की हम दूरी रखेंगे और सबसे पहले हम इसके सीधे कट लगाएंगे। पूरे सीधे कट लगाने के बाद अब इसमें हम थोड़ा टेढ़ा करके कट लगाएंगे। तो इसमें भी एक से डेढ़ इंच की दूरी रखेंगे और सारी कतली को हम इसी तरह से कट कर लेंगे। आप इसे थोड़ी देर ठंडा होने के बाद काटेंगे तो इसमें और अच्छी से फिनिशिंग आएगी। यहाँ मुझे आपको दिखाना था तो मैंने जल्दी कट किया है। तो ये हमारी काजू कतली बनकर तैयार है और ये एकदम वैसे ही बिल्कुल मार्केट जैसी सॉफ्ट बनी है और टेस्ट में भी बिल्कुल परफेक्ट मार्केट जैसी है। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं अगली बार फिर एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। Thank you.